हेलो फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। झारखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। दिल्ली के एम्स में कुछ दिन पहले रामविलास पासवान की हार्ट सर्जरी हुई थी। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान का गुरुवार को दिल्ली में निधन हो गया। वे चौहत्तर साल के थे। वे पिछले कुछ दिनों से बीमार थे और दिल्ली में एस्कॉर्ट हॉस्पिटल में भर्ती थे। उनके बेटे चिराग पासवान ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी। कुछ दिन पहले ही हुई थी हार्ट सर्जरी। रामविलास पासवान पिछले करीब एक महीने से अस्पताल में भर्ती थे। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का संदेश, कहा मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग बेहद जरूरी। कोविड नाइन्टीन से बचाव को लेकर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वीडियो संदेश जारी कर साफ सफाई और मास्क के साथ सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाने की अपील की। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने जारी वीडियो संदेश में कहा कि वर्तमान में पूर्व विश्व वैश्विक महामारी से जूझ रहा है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, आईपीएल में सट्टा लगाने की मिली थी सूचना, छापेमारी कर एक आरोपी को किया गया गिरफ्तार। रातू थाना क्षेत्र में आईपीएल मैच में सट्टा लगाने की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। आरोपी के पास से एक लैपटॉप, एंड्रॉयड मोबाइल फोन और एक पेन ड्राइव बरामद किया गया। इस संबंध में रांची के ग्रामीण एसपी को मिली सूचना के बाद उक्त कार्रवाई की गई। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, लोन के नाम पर पचपन लाख रुपए की ठगी, महिलाओं ने कार्रवाई की मांग को लेकर किया हंगामा। डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत शहीद चौक के पास नफीस प्राइवेट लिमिटेड द्वारा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के नाम पर लोन देने के एवज में करीब एक हजार महिलाओं से लगभग पचपन लाख रुपए ठगी किए जाने का मामला आया है। घटना के बाद हजारों की संख्या में आक्रोशित महिलाओं ने गुरुवार को शहीद चौक स्थित कंपनी के कार्यालय पर पहुंचकर जमकर बवाल काटा। आक्रोशित महिलाओं ने कुछ देर के लिए कोडरमा गिरिडीह मुख्य मार्ग को भी जाम कर दिया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सात नवंबर तक बैंक में जमा करना होगा शुल्क। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा के लिए चार तक होगा online registration. Jharkhand academic council के वर्ष 2021 की मैट्रिक परीक्षा व इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र छात्राओं का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। बिना विलंब शुल्क के रजिस्ट्रेशन चार नवंबर तक होगा। चालान के माध्यम से बैंक में शुल्क सात नवंबर तक जमा कर सकते हैं। इसके बाद तीन सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ पंजीयन बारह नवंबर तक होगा। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, 202 दिन बाद खुला मां छिन्नमस्तिका का दरबार, ऑनलाइन दर्शन टिकट के वसूले गए दो दो सौ रुपये। सरकार के निर्देश के बाद गुरुवार को झारखंड के रजरप्पा स्थित सिद्धपीठ मां छिन्नमस्तिका के मंदिर के कपाट खोल दिए गए। मंदिर खुलने के पहले दिन भक्तों की संख्या बहुत कम रही, लेकिन अहले सुबह तीन बजे से ही श्रद्धालु यहां पहुंचने लगे थे। सुबह चार बजे मां छिन्नमस्तिका देवी की मंगल आरती हुई। इसके बाद आम श्रद्धालुओं के लिए मंदिर का कपाट खोल दिया गया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, क्या बिहार चुनाव में प्रचार कर सकेंगे राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव? बिहार विधानसभा चुनाव के पहले चरण का प्रचार अभी शुरू भी नहीं हुआ है और लोगों को लालू प्रसाद यादव की कमी खल रही है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद चारा घोटाले के मामले में जेल में बंद है। उनकी जमानत याचिका पर कल यानी शुक्रवार को jharkhand high court की सुनवाई होनी चाहिए। चारा घोटाले से संबंधित चाईबासा कोषागार से अवैध निकासी के मामले में लालू प्रसाद को रांची की सीबीआई कोर्ट ने पाँच साल की सजा सुनाई है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सैंतीस दिनों के बाद एनटीपीसी की ट्रांसपोर्टिंग शुरू, पर शर्त कोयला उठाया जाएगा, खनन नहीं होगा। पकरी बरवाडीह कोयला परियोजना में स्टॉक है पाँच तीन सौ सत्तावन पॉइंट पाँच करोड़ का पाँच पॉइंट पचास लाख टन कोयला। दस दिन की देरी होती तो प्रभावित होता अठारह पावर प्लांट। बड़कागांव के पकरी बरवाडीह कोयला परियोजना से कोयले का उत्खनन नहीं करने की जिला प्रशासन द्वारा लिखित आश्वासन के बाद सैंतीस दिनों से बंद एनटीपीसी से कोयले की ढुलाई बुधवार से शुरू हो गई है। प्रशासन के द्वारा लिखित दिए गए कागज में कई अधिकारियों के हस्ताक्षर है, परंतु लोगों ने इस दौरान सभी बारह स्थानों पर एनटीपीसी के खिलाफ अपनी मांगे पूरी होने तक आंदोलन जारी रखा है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सौगात, खेल के क्षेत्र में झारखंड की बनेगी नई पहचान। झारखंड में खेल और खिलाड़ियों की बेहतरी की दिशा में हेमंत सोरेन सरकार ने सराहनीय पहल की है।
ये पहली दफा है जब राज्य के सभी 24 जिलों में जिला खेल पदाधिकारी नियुक्त हुए हैं। सीएम हेमंत सोरेन आज शाम चार बजे प्रोजेक्ट भवन में इन्हें नियुक्ति पत्र सौंपने। पहले अधिकतर जिले प्रभार में ही चल रहे थे। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सरकार के लापरवाह सिस्टम ने मार डाला शत्रुघ्न सिन्हा के रिश्तेदार डॉक्टर विजय कृष्ण श्रीवास्तव को, भाजपा ने की उच्च स्तरीय जांच की मांग। झारखंड में गोड्डा जिला के पोंडहाट अंतर्गत देवडांड स्वास्थ्य केंद्र में सेवारत बॉलीवुड एक्टर एवं राजनेता शत्रुघ्न सिन्हा के रिश्तेदार डॉक्टर विजय कृष्ण श्रीवास्तव की मौत की भारतीय जनता पार्टी ने उच्च स्तरीय जांच की मांग की है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, अगले महीने आएंगे आपके खाते में दो हजार रुपये, अगर नहीं मिले तो तुरंत करें ये काम। पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम के तहत अब तक ग्यारह पॉइंट सत्रह करोड़ किसानों को लाभ मिल चुका है। यह एक ऐसी स्कीम है जिसमें सौ फीसदी रकम केंद्र सरकार लगा रही है और इसका रजिस्ट्रेशन हमेशा खुला रहेगा। तो फिर आप क्यों देर कर रहे हैं? आप भी घर बैठे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करिए और इसका लाभ लीजिए। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, रेलवे ट्रैक पर मिला बानो के अंचल निरीक्षक का क्षत विक्षत शव, आत्महत्या का अंदेशा, वर्कलोड से थे परेशान। बानो के में पदस्थापित अंचल निरीक्षक स्टीफन मिंज का क्षत विक्षत शव गुरुवार को सुबह रेलवे ट्रैक पर पाया गया। अनुमान लगाया जा रहा है कि अंचल निरीक्षक की मौत मालगाड़ी से टक्कर हुई है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, बुजुर्ग महिला को डायन बताकर धारदार हथियार से कर दी हत्या, पति को भी किया घायल। जसीडीह थाना क्षेत्र के बाजकोडाव गांव में एक बुजुर्ग महिला पर डायन का आरोप लगाकर धारदार हथियार से वार कर उसकी हत्या कर दी गई। आरोपियों ने इस दौरान बुजुर्ग महिला के पति को भी घायल कर दिया। घटना की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस एक युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, एनडीए में शामिल हुआ झामुमो उलगुलान, क्रिस मार्डी ने बेरमो और दुमका में भाजपा को दिया समर्थन। सरायकेला से दो बार विधायक व सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र के सांसद रहे क्रिस मार्डी ने संसद रिश्वत कांड के बाद झामुमो से अलग होकर झामुमो का गठन किया था। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा, परिवारवाद की पार्टी है झामुमो। पूर्व सांसद क्रिस मार्डी बोले, हेमंत सरकार से जनता त्रस्त है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, कोरोना वैक्सीन पर काम कर रहे सीरम इंस्टीट्यूट के साइरस पूनावाला पहली बार देश के टॉप दस अमीरों में, मुकेश अंबानी लगातार तेरहवें साल टॉप पर।
देश में सबसे अमीर कौन? जब आप भी जानते हैं मुकेश अंबानी। वह भी एक दो साल से नहीं बल्कि लगातार तेरहवें साल से देश के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इस बार अंबानी पिछले साल के मुकाबले और भी अमीर हो गए हैं। एक साल में उनकी वेल्थ में सैंतीस पॉइंट तीन बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है।